धन, वैभव और सौंदर्य के प्रतीक माने जाने वाले शुक्राचार्य आपके ठीक पंचम भाव पर इनका गोचर परिवर्तन हो रहा है 29 नवंबर से लेकर के 25 दिसंबर तक। वास्तव में देखा जाए तो शुक्र देवता अपने मूल त्रिकोण राशि तुला राशि पर इनका भ्रमण हो रहा है। बहुत लंबे अवधि के बाद शुक्र देवता यहाँ पर पधार रहे हैं, इसलिए यह ट्रांजिट बहुत महत्वपूर्ण होता है। दूसरी ओर देखा जाए तो आपके तो भाई योग कारक हो गए, मिथुन राशि के सबसे बड़े कोई योग कारक ग्रहों में जिनकी गिनती होगी यही होंगे शुक्राचार्य जी, और ये अपने ही राशि पर आ रहे हैं, इसलिए प्रभाव भी कुछ विशेष पड़ेगा। इस बात को आप समझिएगा, क्या प्रभाव पड़ेगा, कैसे ही आपके जीवन में शुभता को अग्रसित करेंगे, इसी बात को जानने और समझने के लिए आप और हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। ठीक उनतीस नवंबर से ये आपके पंचम भाव पर आ जाएंगे। पंचम भाव के पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलेंगे। भाई उस भाव का स्वामी उस भाव पर हो जाए, इससे बड़ा एक और क्या आप गोचर ले सकते हैं। इस समय पर जो सबसे अच्छी बातें ये होंगी कि मैं इस समय पर, मतलब मेरी शिक्षा इस समय पर आर्थिक शिक्षा मुझे प्राप्त हो सकती है। देखिए, हम सब अपने जीवन में धन से संबंधित लेन देन करते हैं और अपनी अपनी शिक्षा के अनुसार अपने पैसों को कहीं लगाते हैं, कहीं से निकालते हैं, या फिर अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार हम अपने पैसों का देख रेख करते हैं। इस समय पर पैसों को लेकर के आप ध्यान दीजिएगा, कुछ ऐसी शिक्षा आपको प्राप्त हो सकती है जो आपके आर्थिक स्तर को बहुत ऊंचे लेवल तक ले जाए। दूसरी ओर पंचम भाव ही वो स्थान हो गया जो आपके शेयर मार्केट को प्रदर्शित करता है, इसलिए जिनका पैसा शेयर मार्केट में लगा हुआ है इस टाइम पर कुछ अच्छे ग्रोथ मिलने की संभावना हो सकती है, या फिर ये समय सही समय होगा आपके शेयर मार्केट में पैसे लगाने के लिए। लेकिन हाँ, आपको कोई बड़े धन कहीं पर इन्वेस्ट करने से पहले अपने बर्थ चार्ट का विश्लेषण जरूर करवा लें किसी जानकार ज्योतिषी से, ताकि आपको बाद में कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। परंतु अभी स्थिति ये है कि शुक्र देवता आपको इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आपको धनदायक सिद्ध होंगे। पंचम भाव ही वो स्थान हो जाता है जो हमारे संतान का होता है। हर कोई चाहता है कि मेरे संतान बहुत श्रेष्ठ हों, मैं उनके लिए बहुत अच्छा कर पाऊँ, लेकिन कभी-कभी ऐसा हो नहीं पाता। अभी समय कुछ ऐसा है इस शुक्र का प्रभाव, क्योंकि पंचमाधिपति पंचम भाव पर है, संतान से जुड़े हुए यदि कोई प्रॉब्लम है कार्य बन सकते हैं। जिनके संतान नहीं हो रहे हैं वो इस समय पर प्रयास करें, संतान की संभावना बन जाएगी। जो अपने बच्चों को लेकर के, उनके एजुकेशन को लेकर के यदि प्रयासरत हैं, इस समय पर कार्य कीजिए, उनके कैरियर में भी सफलता मिल सकती है। दूसरे तौर पर यही वो भाव है जो हमारे प्रेम संबंधों को प्रदर्शित करता है। पति पत्नी का प्रेम हो या किसी प्रेमी युगल का प्रेम हो, दोनों ही हिसाब से पंचम भाव पर शुक्र की स्थिति एक प्रेम जनित वातावरण को कायम करेगा।
कितनी भी यदि आपस में सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा है या फिर आपस में वैचारिक वैमनस्य बने ही हुए हैं, ये वो ट्रांजिट है जो आपको अपने जीवन साथी या जीवन संगिनी के द्वारा आपको समर्थन, प्रेम और उत्साह को दिला सकता है। ध्यान दीजिएगा, पंचम भाव ही वो स्थान हो गया जो हमें प्रारब्धों का प्रतिफल दिलाता है। इस हिसाब से जो प्रारब्ध में आपने धन से जुड़े हुए कोई कार्य किए हैं वो भी बन सकते हैं। कारण सिर्फ और सिर्फ इतना है कि शुक्र देवता धन के कारक माने गए हैं और इस कारण से यदि आप व्यापार भी करते हैं या अपने प्रोफेशन में हैं, किसी जॉब में हैं, वहाँ पर भी आपके बुद्धिमत्ता से, आपके निर्णय क्षमता के द्वारा कोई एक श्रेष्ठ अनुभूति भी आपको इसी समय पर मिल सकती है। क्योंकि काल पुरुष की कुंडली जब आप उठा के देखेंगे तो उस समय पर सातवें भाव को रिप्रेजेंट करता है हमारा तुला राशि। अब तुला राशि का मतलब ये हो गया जो आपके मिथुन राशि से ठीक पंचम भाव पर है। इस समय पर व्यापार से जुड़े हुए आपके कार्य बन सकते हैं। बहुत से ऐसे कार्य भी बन सकते हैं जहां पर आपके मित्रों, आपके पार्टनर का भी आपको सहयोग प्राप्त इस समय पर होने की संभावना काफ़ी हद तक प्रबलता की ओर अग्रसित होता है। अब जानते हैं क्या ये शुक्र देवता हमारे जीवन में भाग्य की भी वृद्धि भी करा पाएंगे, क्योंकि ये तो धन के कारक हैं भाई, तो भाग्य के कारक कौन है आप सब जानते हैं। भाग्य के स्वामी होते हैं देवगुरु बृहस्पति। कोई भी लग्न हो, कोई भी राशि हो, सबके लिए भाग्य के स्वामी एक देवगुरु बृहस्पति हैं। और आपके लिए कौन है? आपके लिए जो भाग्येश बनते हैं आपकी पत्रिका में, वो है शनिदेव। इस समय पर शनि देवता ऑलरेडी आपके भाग्य स्थान पर गोचर कर रहे हैं, मतलब भाग्य का साथ तो ऑलरेडी आपको मिल गया। एक तरफ नवम भाव पर मूल त्रिकोण राशि पर शनि देवता स्वराशि के हो गए, दूसरे तरफ तुला राशि पर शुक्र भी स्वराशि के हो गए। इससे अच्छा कॉम्बिनेशन क्या लेंगे? और देवगुरु बृहस्पति की स्थिति कहाँ चली गई? देवगुरु बृहस्पति आपके बैठ गए हैं एकादश भाव पर, आपके इनकम भाव पर। अब इन दोनों का समावेश देखें कैसे इनका प्रभाव बनेगा। शुक्र देवता ने 180 डिग्री से गुरु देवता को दृष्टि दिया और यहाँ से गुरु देवता ने अपनी सातवीं दृष्टि प्रदान की शुक्राचार्य जी महाराज को। एक है धन के कारक, एक है भाग्य के कारक। अब दोनों का समावेश, मतलब कहीं यदि हमें धन प्राप्ति के संकेत तो हैं, क्योंकि यह प्राप्ति स्थान भी होता है हमारा एकादश भाव, एकादश भाव हमारे लाभ का स्थान होता है, इसलिए इस समय पर मेरे तार्किक निर्णयों के द्वारा या मेरे प्रयासों के द्वारा मुझे धन लाभ की भी वृद्धि हो सकती है, या कोई भी ऐसे डिज़ायर, क्योंकि एकादश भाव हमारे डिज़ायर को प्रदर्शित करता है, कोई भी हमारी कामना है, चाहे पारिवारिक हो, सामाजिक हो या फिर आर्थिक हो, उन कामनाओं को पूर्ण करने के लिए कोई एक दिशा निर्देश आपको प्राप्त हो सकता है। कोई भी ग्रह हमारे जीवन में हमारे जीवन को खराब करने के लिए नहीं आते, इस बात को समझिएगा। हम तो भाई ये भी कहते हैं कि यदि कोई ग्रह नीच राशि का भी पड़ जाए वो भी आपको शुभ फल प्रदान करेगा, परंतु यहाँ तो शुक्र देवता मूल त्रिकोण अपने स्वराशि पर हैं। आप स्वतः विचार कीजिए, यदि आप अपने घर पर होते हैं कितना आपको सहज महसूस होगा। ठीक इसी प्रकार से लंबे अवधि के बाद ये शुक्राचार्य जी अपने घर पर आए हैं, इस भाव की जागृति को कैसे प्रदान नहीं करेंगे, आप, आप आपके जीवन में शुभता को कैसे प्रदान नहीं करेंगे, आपको स्वतः इस बात का विचार करना है। इस समय पर भाग्य का साथ भी मिल गया, मतलब धन, मतलब एक प्रकार से धन की भी वृद्धि तो है ही, और साथ में भाग्य का साथ मिल जाना। भाग्य का साथ किसे बोलेंगे? हमने प्रयास तो बहुत किया, लेकिन यदि हमारा भाग्य साथ नहीं देगा तो याद रखेंगे आप 99 तक भी पहुंच करके वापस आने की संभावना बन जाती है। लेकिन जब भाग्य हमारा प्रबल हो जाता है, भाग्य का साथ मिल जाता है, तब वही स्थिति 99 से हम 100 तक पहुँच करके एक विजेता के रूप में अपने जीवन को प्रदर्शित कर पाते हैं। अब कैसे इसी समय पर इस शुक्र के प्रभाव को और अच्छा लिया जाए, कैसे हम अपने जीवन पर और ज़्यादा धन की भी वृद्धि और भाग्य की वृद्धि करा पाए, तो सबसे उत्तम उपाय हमें जो लगता है आपके लिए, क्योंकि पंचम भाव पर शुक्र आए हुए हैं, इस समय पर अपने संतान को लेकर के आपको एक प्रेम का वातावरण कायम करना है। आपस में अपने संतान के लिए कुछ बेहतर परिणाम हासिल करने के लिए आपको प्रयास रखना है। संतान से इस किसी प्रकार से इस समय पर कोई वाद विवाद नहीं करना है। ये आपकी प्रथम एक कार्य आपके अंदर होनी चाहिए। अपने आप ये शुक्र आपके बलवान हो जाएंगे। पंचमेश तो वो लाइफ टाइम के लिए है आपके, लेकिन इस समय पर शुक्र भी यहाँ पर आए हुए हैं। दूसरा, अपने जीवन साथी या जीवन संगिनी के साथ या अपने प्रेमी प्रेमिका के साथ इस समय पर रिश्ते को बड़े संभाल करके रखिए। संभालने का मतलब ये हुआ कि ऑलरेडी यहाँ पर संभल रहा है क्योंकि अच्छी स्थिति है। यदि आपने वहाँ पर और मधुरता कायम कर लिया तो ये समझिए कि शुक्र तो स्वयं मधुरता के एक प्रतीक माने गए हैं, सौंदर्य और प्रेम के प्रतीक माने गए हैं। और जब यहाँ पर आपने काम कर लिया, अपने जीवन साथी या जीवन संगिनी के साथ आपके वैचारिक मतभेद नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर संपत्ति दे देंगे, क्योंकि जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना और जहाँ कुमति तहाँ विपत्ति निदाना। तो यदि संपत्ति चाहिए तो इस समय पर या हमेशा के लिए भी ये कहेंगे कि अपने जीवन साथी जीवन संगिनी के साथ आपके अच्छे संबंध हों। शुक्र चूंकि स्त्री जाति को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए इस समय पर गाय के जो दूध होते हैं, गाय के दूध से खीर बनाइए और खीर बनाकर किसी देवी मंदिर में अर्पण कर दीजिए। प्रसाद दूसरों को बांटिए और अंतिम में प्रसाद स्वयं लीजिए। यकीन मानिए ये उपाय बहुत श्रेष्ठ कारगर साबित हो सकता है। और कितने भी यदि आर्थिक परेशानी या फिर हमें प्राप्ति में कोई विलंब हो रहा है, क्योंकि शुक्र की दृष्टि भी पड़ रही है प्राप्ति स्थान पर, लाभ स्थान पर, लाभ में यदि विलंब भी हो रही है, वहां से निकाल करके हमारे जीवन को बहुत उन्नत की ओर ले जा सकता है।
उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।